नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 26 जनवरी दोपहर तीन बजे राजस्थान की खास खबरें। फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों दो दिन की भारत विजिट पर हैं। वो राजस्थान के जयपुर एयरपोर्ट पहुंचे। यहां विदेश मंत्री एस जयशंकर ने उनका स्वागत किया। इसके बाद मैक्रों आमेर फोर्ट पहुंचे। आमेर किला पर मैक्रों के साथ विदेश मंत्री जयशंकर और राजस्थान की डिप्टी सीएम दिया कुमारी भी मौजूद रही। इस दौरान उन्होंने राजस्थान का पारंपरिक कच्ची घोड़ी लोक नृत्य देखा, साथ ही स्कूल कॉलेज के छात्रों से मुलाकात की। गुरुवार रात यह तस्वीर प्रधानमंत्री मोदी ने पोस्ट की। कैप्शन में लिखा, मेरे मित्र मैक्रों का भारत में स्वागत है। मुझे खुशी है कि उन्होंने अपनी भारत यात्रा जयपुर राजस्थान से शुरू की। हमारे लिए गर्व की बात है कि वो गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल होंगे। शाम करीब छह बजकर पैंतालीस मिनट पर पीएम मोदी और राष्ट्रपति मैक्रों का रोड शो शुरू होगा। डेढ़ किलोमीटर लंबे इस रोड शो के दौरान राष्ट्रपति मैक्रों और पीएम मोदी ने हवा महल देखा। इसे देखते समय मैक्रों ने दो सवाल भी पूछे। पहला, हवा महल में कितनी खिड़कियां हैं? दूसरा, इसमें लगे शीशे का रंग नीला क्यों है? अजमेर जिले में करीब तीन महीने पहले आत्मसमर्पण करने वाले कुख्यात आतंकी सुखदर्शन सिंह को टाडा कोर्ट ने सात साल की सजा सुनाई है। वह साल उन्नीस सौ नवासी में भारत पाक सीमा पर हथियारों की तस्करी के मामले में बीएसएफ कार्रवाई के दौरान हथियारों के जखीरे के साथ पकड़ा गया था। भारत पाकिस्तान के सीमावर्ती इलाकों में आतंकवाद की घटना जनवरी उन्नीस सौ नवासी में हुई थी। तब सीमावर्ती गांव वालों ने आतंकवादियों को बीएसएफ खड़साना को सौंपा था। कार्रवाई के दौरान सुखदर्शन सिंह जाट को खुड़िया गांव से हथियार सहित पकड़ा था। जाट के खिलाफ चार्जशीट पेश की, लेकिन सुनवाई के दौरान वह फरार हो गया। तीस साल फरार रहने के बाद करीब तीन महीने पहले उसने आत्मसमर्पण किया था। सुखदर्शन सिंह के घर से भारी मात्रा में राइफल और कारतूस बरामद हुए थे। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने संस्कृत शिक्षा विभाग और सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग में कुल दो सौ अड़सठ पदों पर भर्ती निकाली है। अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट और एसएसओ आईडी के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। शैक्षणिक योग्यता, वर्गवार वर्गीकरण, आवेदन प्रक्रिया और अन्य जानकारी आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध है। आयोग सचिव के अनुसार संस्कृत शिक्षा विभाग में प्राध्यापक विद्यालय के आठ विषयों के लिए बावन पदों पर भर्ती निकाली गई है। इसके लिए इकतीस जनवरी से उनतीस फरवरी की रात बारह बजे तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। वहीं सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग में प्रोग्रामर के दो सौ सोलह पद पर भर्ती निकाली गई है। इसके लिए एक फरवरी से एक मार्च की रात्रि बारह बजे तक ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है। दोनों ही भर्ती के आवेदन ऑफलाइन स्वीकार नहीं किए जाएंगे।
टोंक जिले के बरौनी थाना क्षेत्र के जेबारिया गांव में अवैध हथियार पकड़ने गई पुलिस टीम पर तस्करों ने फायरिंग कर दी। फायरिंग में एक कांस्टेबल घायल हो गया है, उसके पेट में छर्रे लगे। उसे पुलिसकर्मियों ने शहादत पहुंचाया, जहां से उसे जयपुर रेफर कर दिया। पुलिस ने दो आरोपियों को पकड़ लिया। घायल कांस्टेबल बरौनी थाने में कार्यरत है। उधर सूचना पर ही पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया। बाद में एएसपी आदर्श चौधरी समेत बड़े अधिकारी अस्पताल पहुंचे और घायल कांस्टेबल के इलाज व्यवस्था करवाई। एएसपी आदर्श चौधरी ने बताया कि हमलावरों की गिरफ्तारी के लिए नाकाबंदी कर दी है। वहीं घायल कांस्टेबल 30 वर्षीय सत्येंद्र सिंह को इलाज के लिए जयपुर रेफर किया है। पुलिस ने दोनों हमलावरों को दबोच लिया और उनके कब्जे से टोपीदार बंदूक जब्त कर ली। फिलहाल पुलिस आरोपियों से पूछताछ कर रही है। राज्य सरकार ने दो आईएएस के तबादले किए हैं, एक का तबादला निरस्त किया है। 12 आईएएस अफसरों को अतिरिक्त चार्ज दिया गया है। कार्मिक विभाग ने इसके आदेश जारी कर दिए हैं। सेंट्रल डेपुटेशन से लौटने के बाद एपीओ चल रहे सीनियर आईएएस आलोक को दिल्ली में चीफ रेजिडेंट कमिश्नर के पद पर पोस्टिंग दी गई है। स्टेट हेल्थ इंश्योरेंस एजेंसी के ज्वाइंट सीईओ जसमीत संधू का तबादला सलूम्बर कलेक्टर के पद पर किया है। मुकुल शर्मा का निदेशक सिविल एविएशन और जीएडी उप सचिव से सलूम्बर कलेक्टर के पद पर तबादला निरस्त कर दिया है। जोधपुर कलेक्टर गौरव अग्रवाल को जोधपुर ग्रामीण जिले के कलेक्टर का अतिरिक्त चार्ज दिया है। सामाजिक न्याय व अधिकारिता विभाग के एसीएस कुलदीप रांका को राज्य आयुक्त विशेष योग्यजन, परिवहन विभाग की एसीएस श्रेया गुहा को अध्यक्ष राज्य बस टर्मिनल विकास प्राधिकरण, एसीएस होम आनंद कुमार को आयुक्त नागरिक सुरक्षा विभाग, उद्योग विभाग के प्रमुख सचिव अजिताभ शर्मा को अध्यक्ष राजसिको और आयुक्त राजस्थान फाउंडेशन का अतिरिक्त चार्ज दिया गया है। हनुमानगढ़ जिले के विशेष कोर्ट के जज रूपचंद सुथार ने नशीली टैबलेट कैप्सूल तस्करी के मामले में फैसला सुनाते हुए आरोपी को 10 वर्ष के कठोर कारावास की सजा सुनाई है। साथ ही एक लाख का जुर्माना भी लगाया है। विशिष्ट लोक अभियोजक दिनेश दादिश ने बताया कि 3 अक्टूबर 2018 को टिब्बी थाना अधिकारी को नाकाबंदी के दौरान सेम नाला पुलिया सड़क आम से संगरिया पर चंदूरवाली की तरफ से बाइक पर एक व्यक्ति आता दिखाई दिया, जो पुलिस को देखकर मुड़कर भागने लगा। इस पर उसे रोककर नाम पता पूछा तो उसने अपना नाम नूर नबी निवासी सूरेवाला बताया। बाइक में काले रंग के थैले में एक प्लास्टिक की थैली मिली, जिसमें परवोरिन स्पास कैप्सूल के पत्ते भरे हुए थे, जिनको गिना तो उसमें 200 पत्तों में कुल 2000 कैप्सूल थे, जो सभी एनडीपीएस खटक के होना पाए गए। इस पर नूर नबी के विरुद्ध एनडीपीएस एक्ट में मुकदमा दर्ज कर चालान पेश किया गया।
धौलपुर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया। सरमथुरा थाना क्षेत्र के डोमई गांव के जंगल में पुलिस की डकैतों से मुठभेड़ हो गई। इस दौरान पुलिस ने पच्चीस पच्चीस हजार के इनामी डकैत अजीत ठाकुर और कल्याण ठाकुर को गिरफ्तार कर लिया। साथ ही मुठभेड़ में जख्मी होने पर दोनों को सरमथुरा के सरकारी अस्पताल में भर्ती करवाया। उपचार के बाद पुलिस दोनों से पूछताछ करेगी। सीओ बाबूलाल मीना ने बताया कि मुखबिर की सूचना पर दोनों बदमाश करौली जिले के मंडरायल क्षेत्र में छिपे थे। सूचना पर सैपऊ, कंचनपुर व सरमथुरा पुलिस थाने से टीम का गठन कर डकैतों के पास भेजा। पुलिस टीम ने आरोपियों को पकड़ने का प्रयास किया तो बाइक से दोनों डकैत फरार हो गए। डोमई गांव के पास जंगल में बाइक फिसलने से दोनों गिर गए। इस दौरान दोनों डकैतों ने पुलिस पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। आत्मरक्षा में पुलिस ने भी डकैतों पर गोली चलाई, लेकिन दोनों डकैत जंगल में गहरे गड्ढे में गिरकर घायल हो गए। पुलिस ने दोनों डकैतों को घेराबंदी कर दबोच लिया। उदयपुर जिले में चाचा से मां के साथ हुई मारपीट का बदला लेने गए युवक और दोस्त हिस्ट्री शीटर दोस्त की हत्या कर दी। आरोप है कि चाचा उसके बेटे समेत एक नाबालिग लड़के ने युवक और उसके दोस्त को पीटा, जिससे उनकी मौत हो गई। पुलिस ने आरोपियों को हिरासत में ले लिया है। बड़गांव थाना क्षेत्र के लॉसिंग में यह वारदात हुई। थाना अधिकारी पूरण सिंह राजपुरोहित ने बताया कि जांच में सामने आया है कि चौंतीस वर्षीय तेज सिंह और उसके 50 वर्षीय चाचा मोहन सिंह के परिवार के बीच ढाई बीघा जमीन को लेकर विवाद चल रहा है। तेज सिंह किसी काम से उदयपुर गया था। इसी बीच मोहन सिंह ने तेज सिंह की मां वीना कंवर के साथ मारपीट की। तेज सिंह गांव पहुंचा और बड़गांव थाने जाकर मां से मारपीट को लेकर चाचा मोहन सिंह और उसके बेटे देवेंद्र सिंह के खिलाफ मामला दर्ज करवाया। थाने से तेज सिंह सीधा अपने दोस्त हिस्ट्री शीटर सोनू घांची मोहन सिंह के यहाँ चला गया। मारपीट का बदला लेने के लिए तेज सिंह ने अपने दोस्त हिस्ट्री शीटर सोनू घांची को भी बुला लिया। तेज सिंह और सोनू घांची पर हमला कर हत्या कर दी गई। पुलिस मामले की जांच कर रही है। राजसमंद में राजनगर पुलिस थाना सर्कल में एनएच आठ फोर लेन राजनगर ब्रिज पर सड़क हादसे में दो युवकों की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार गोमती उदयपुर फोर लेन पर सिवाली से नाथद्वारा की ओर राजनगर ब्रिज पर बाइक सवार दो युवक सड़क हादसे में गंभीर रूप से घायल हो गए। मौके पर पहुंचे समाज सेवी अशोक रांका ने पुलिस को सूचना दी। राजनगर पुलिस मौके पर पहुंची। इस दौरान एक युवक की मौके पर ही मौत हो चुकी थी। वहीं गंभीर घायल को आरके हॉस्पिटल पहुंचाया, जहां इलाज के दौरान दूसरे घायल की भी मौत हो गई। थाना इंचार्ज लीलाधर मालवीय के अनुसार दुर्घटना में युवक 33 वर्षीय चंद्रेश उर्फ चंदू बैरवा निवासी बैरवा मोहल्ला राजनगर व आरिफ उर्फ भाया लाल की मौत हो गई। पुलिस ने दुर्घटना की जांच प्रारंभ कर दी है।
राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी एनआईए की टीम ने श्रीगंगानगर के सूरतगढ़ में दो जगहों पर छापेमारी की। छापेमारी बम्बीहा गैंग से जुड़े एक व्यक्ति से पूछताछ के आधार पर की गई। एनआईए की टीम सबसे पहले सूरतगढ़ की एमकेके कॉलोनी पहुंची। यहां उन्होंने एक घर में तलाशी ली। इसके बाद टीम हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी पहुंची और तलाशी ली। टीम ने दोनों जगह चार घंटे छापेमारी की। बता दें कि देश भर में 300 से ज्यादा शूटर बम्बीहा गैंग से जुड़े हुए हैं और दिल्ली में हुई कई बड़ी हत्याओं में इस गैंग का नाम सामने आ चुका है। पुलिस सूत्रों के अनुसार एनआईए की टीम पदमपुर इलाके में छापेमारी कर गांव आठ ईईए निवासी राजीव कुमार उर्फ सीला को गिरफ्तार किया था। सीला को एनआईए की दो टीम दिल्ली से सूरतगढ़ लेकर पहुंची। रात भर आरोपी को सिटी थाने में रखा। सुबह उसका मेडिकल करवाया गया और फिर पूछताछ की गई।